नमस्कार, मैं Dr. Sushma Deshmukh, स्त्रीरोग तज्ञ नागपुर। आज हम जानेंगे वंध्यत्व यानी बांझपन, इसके उपचार की शुरुआत कब और कहाँ से करेंगे और कैसे करें। बांझपन अपन बोलते हैं जब शादी होने के बाद एक साल तक कुटुंब नियोजन का कुछ भी साधन नहीं यूज़ किया है और प्रेगनेंसी नहीं रुक रही है तो उसे हम बांझपन या वंध्यत्व या infertility ऐसा बोलते हैं। हमेशा हम बोलते हैं कि दोनों ने एक साथ में, पति-पत्नी दोनों ने एक साथ मिलकर डॉक्टर के पास सलाह लेने के लिए आना चाहिए, क्योंकि ये बहुत इम्पोर्टेंट है कि दोनों बराबर के इसमें हिस्सेदार है, दोनों का इसमें इम्पोर्टेंस है, दोनों की जांच करना ज़रूरी है। पुरुषों में कैसा है, उनका फिजिकल चेकअप, सीमेन की जांच और कुछ हार्मोन्स की जांच और कुछ ब्लड टेस्ट रहते हैं। लेकिन स्त्रियों में वैसा नहीं रहता है, क्योंकि दोनों की प्रजनन प्रणाली अलग रहती है। स्त्रियों में जैसे गर्भाशय की जांच, साइड में दो फैलोपियन ट्यूब्स रहते हैं, वो खुले हैं या बंद है वो जानना जरूरी रहता है। और दूसरे इम्पोर्टेंट यानी जैसे स्त्रियों में हर महीने में एक स्त्री बीज बन जाता है और महीने के बारहवें से सोलह दिन तक वो रिलीज होता है, तो ये एक बराबर से बनता है या बढ़ता है और बराबर से रिलीज होता है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। इससे, इसके बहुत सारे Reasons रहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे एग्स बराबर नहीं बन रहे, सिंपल रीज़न है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। आजकल इसका परसेंटेज यानी प्रमाण बढ़ते ही जा रहा है। मेरे पिछले कुछ वीडियोस में मैंने पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम के बारे में काफ़ी जानकारी दी है। तो एक बहुत महत्वपूर्ण कारण है जो वंध्यत्व के पेशेंट में देखा जाता है। दूसरा है ट्यूब्स। बहुत बार ट्यूब्स ब्लॉक रहते हैं तो उसकी जांच करना जरूरी है।
गर्भाशय में कभी कुछ अलग प्रॉब्लम्स रहते हैं, वो भी डिटेल में उसकी जानकारी लेना ज़रूर रहता है। इसके अलावा कुछ हार्मोन्स रहते हैं, जैसे थायराइड है, प्रोलैक्टिन है, ये भी हम जान लेते हैं। बहुत सारे पेशेंट बोलते हैं, मैडम कितनी जांच करेंगे? देखो ये और कैसा उनका सबको ऐसा लगता है कि ट्रीटमेंट चालू करें और उनको इमीडिएटली दो या तीन महीने में उसका फल मिलना चाहिए। लेकिन एक बात समझ लो, इसमें क्या है कि ये कोई ऑपरेशन नहीं कि जो ऑपरेशन करके अपन कुछ बीमारी निकाल रहे हैं, इसमें अपन कुछ क्रिएट करने जा रहे हैं। एक बेबी बनने के लिए कितने सारे मांसपेशियां, कितने सारे एंजाइम्स, हार्मोन्स, कितने सारे बहुत सारे चीज़ें जुड़े रहते हैं एक दूसरे को। बहुत सारे तो आ, कुछ अपन रीज़न भी उसके बता नहीं सकते। जो ग्रॉस अपने को दिखते हैं वो उस हिसाब से अपन हम ट्रीटमेंट उसके उपचार करते हैं। तो इसके लिए हम पेशेंट का एक काउंसलिंग सेशन रहता है, जिसमें दोनों हस्बैंड और वाइफ को दोनों को हम बताते हैं कि क्या प्रॉब्लम है और अपने को कहाँ से शुरुआत करना है। बहुत बार पेशेंट का, कपल का एज बहुत ज़्यादा रहता है। वैसे भी हम पेशेंट आए तो उसको अलग-अलग उसका ग्रुप्स बनाते हैं। जैसे कोई यंग पेशेंट रहते हैं, कोई पेशेंट तीस के ऊपर रहते हैं, कोई पेशेंट थर्टी फाइव एज, इवन आजकल तो फोर्टी, फोर्टी प्लस पेशेंट भी आ रहे, यानी कपल्स आ रहे। तो हर एक के प्रॉब्लम्स अलग रहते हैं। There are n number of reasons. सिर्फ आ, यही नहीं दिखता, और एंडोमेट्रियोसिस नामक एक और एक बीमारी है। ये सब बीमारियों के और ये प्रॉब्लम्स की हम चर्चा करेंगे। अभी जस्ट मैं आपको सब चीज़ को नाम बता रही हूँ, तो ये सब जानने के लिए और क्या पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है ये ठीक तरह से जानने के लिए बहुत सारे जांचें करनी पड़ती है। जैसे सोनोग्राफी एक इम्पॉर्टेंट उपकरण है जिसके ज़रिए हम बहुत सारी चीज़ें जान सकते हैं, जैसे गर्भाशय, अंडे बराबर बन रहे या नहीं, इवन ट्यूब्स की भी जांच हम कर सकते हैं। दूसरा है दूरबीन की जांच। पेट में दूरबीन डालते हैं तो उसको लैप्रोस्कोपी बोलते हैं। उसमें हम पूरा पेट में क्या है, यानी गर्भाशय कैसा है, ट्यूब्स कैसे है, चिपकाहट है क्या कहाँ पे, ऐसी बहुत सारी जानकारी मिलती है। और उसी टाइम पे अगर कुछ प्रॉब्लम दिखा तो अपन दूर भी कर सकते हैं। दूसरी है दूरबीन की जांच यानी हिस्ट्रोस्कोपी, जिसमें हम दूरबीन गर्भाशय के यानी योनि मार्ग के द्वारा अंदर डालते हैं और बहुत सारी चीज़ें उसके जरिए अपने को मालूम होती है।
तो ये सब जांचें स्टेप बाय स्टेप करना पड़ता है। सभी पेशेंट को सभी जांचें नहीं लगती है, जिस प्रकार का प्रॉब्लम है उस प्रकार से जांचें की जाती है। और समझो इसके बाद भी पेशेंट को आराम नहीं मिला, सब नॉर्मल होने के कारण, उसे हम अनएक्सप्लेन infertility बोलते हैं, जिसका कुछ कारण नहीं बताया जा सकता, उससे पेशेंट को फिर आगे की ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है। जैसे आईयूआई है, यानी intrauterine insemination, test tube baby के पहले की स्टेप है। इसमें खर्चा भी कम रहता है और रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे मिल सकते हैं। और नंबर उसके बाद में भी नहीं मिला तो लास्ट में टेस्ट ट्यूब बेबी यानी इन विट्रो फर्टिलाइजेशन। देखो, ये समझ लो कि सभी पेशेंट को टेस्ट ट्यूब बेबी नहीं लगता है, हर एक पेशेंट का रीज़न अलग रहता है, उनके प्रॉब्लम के अनुसार उपचार का प्लानिंग वैसे करना पड़ता है। तो मेरा यही कहना है कि बराबर से जांच करवा लो, हस्बैंड की भी जांच साथ में करना ज़रूरी है, क्योंकि ये सब जांचना बहुत ज़रूरी है, उस हिसाब से ट्रीटमेंट का आगे उपचार चालू कर सकेंगे। तो आगे के वीडियोस में देखेंगे कि ये सब उपचार किस प्रकार से किए जाते हैं। धन्यवाद।